बिस्मिल्ला रुक्मार रहीम अस्टाम लेकुम फेर्ड वेलकुम बैक टू मैई चैनल टेस्टी फोड विद्यरम फेर्ड आज किस वीडियो में मैं आप लोगों को साथ शेयर करने जा रही हूं देगी चना मेवा प्लाव की रस्पी पांच किलो चना मेवा प्लाव हम त्या बानी के लिए हमें चाहिए 5 किलो बासमती चावल इनको 2-3 बार अच्छी तरह पानी से दो के इनको मैंने विगो दिया है थीस बिट के लिए और यहां पे बैने 1 किलो वाइल के वे चने भी ले लिए सिंपल नमग डालके चना को मैंने वाइल कर लिए और चनो को पानी है वह भी हम प्लाव में इस्तावाल करेंगे और फिरंस 5 किलो के देग गुनाने के लिए हमें चाहिए प्यास 400 ग्राम टमाटर मेने ले लिए 250 ग्राम और 5-6 अदर हमें चाहिए सबस हरी मर्चे और मसालों में हमें चाहिए कुटीवी लाल मर्च 20 ग्राम पिसीवी लाल मर्च 10 ग्राम पिसवा खुश्टनिया 1 ग्राम नमक हमें चाहिए 120 ग्राम दाचीनी की स्टैक्स 12 ग्राम बे लिव यानिके तेजपात हमें चाहिए 1 ग्राम और फैनल सीट यानिके हमें सौंफ चाहिए 8 ग्राम साबत काली मर्च 10 ग्राम प्लैक कडवम यानिके बडी मोटी लाइची 10 ग्रम, और 2 क्रम हमें लॉंग चाहिए, स्फेज जीरा 20 ग्रम, आदा किलो चाहिए हमें दही, लैसर वर द्रग का पेस्ट हमें चाहिए 60 क्रम, और एक गलास हमें चाहिए इमली का पानी, और प्लैक किष्मिश हमें चाहिए आद आयल में सबसे पहले हम जो खड़े मसाले हैं साबत बो डाल देंगे चंद से किन के लिए इसको हम फ्राइ करेंगे अब इसमें में शामल कर रही हूं कटीवी प्यास और प्यास को हमने गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राइ कर रहे और यहां भी मैं आपको एक जूरी टिप बताऊंगे जिससे खुबसूरत आपके प्लाव का कलर आएगा तो जब इस तरह से खुबसूरत इसका गोल्डन कलर आ जाएगा तो आदक आप हम इसमें पानी डाल देंगे और इसको दो से तीन मिंट के लिए कवर कर देंगे इस तरह से प्यास का कलर निकलेगा और खुबसूरत प्लाव का कलर आएगा तो दो से तीन मिंट घुज़र के अब जो लैसन और अद्र का पेस्ट है वह हम शामल कर देंगे और एक से दो मिंट के लिए इसको भी प्यास के साथ बूल लेंगे और फिर ये बांटने के लिए मैं प्लाव ना रही हूं तो मैंने सूच है कि आपके साथ भी रेस्पी शेयर कीज़ए तो जरूर आपने इसको एंड तक देखने और अब जो तमाम मसाले वह हम इसमें शामल कर देंगे और दो से तीन मिंट इनको पूल लेंगे अब जो कटे में टमाटर है वह शामली कर देंगे और इसको तब तक हमने पका रहे हैं जब तक टमाटर गल ने जाते साथ अगर पानी का चींटा लगाने के जोत पड़ेगी तो भी हम साथ साथ लगाते रहेंगे थोड़ी सी साबा थरी मर्चे जो है वह भी मैंने साथ लगाते है इससे बहुत ही मज़दार टेस्ट राता है अपलाओ का तक हम चार से पांच मिंट लगें मसाला जो है हो अच्छा बुन चुक है तो मट अब हम आज हलकी कर देंगे और इसमें जो आदा किलो दही है वो डाल देंगे आज हमने इसलिए हलकी करनी है थाके एकदम जब हम दही डालेंगे तो वो फटे न आप इसमें डिशावल शाबल करहे हूं गोई कि आवय चने चनों का पनी दालेंगे तो फम slipping बूल लेंगे copली कि कहीं जो संगилось लगे को आजलेंगे में आफ एक से ढूमिट के लिए बूले बूल लेगे तो सबीस और इसमें इमली कापानी ठाल परेंगे तो 5 kg हमारे चावल हैं तो इसमें हम साड़े 4 लीटर पानी ढालेंगे थोड़ सा कम हम पानी रखेंगे तब ही जो प्लाव हमारा वो खिला खिला बनेगा तो ये सारा पानी मैंने शामल कर दिये अब इसको हम कवर कर देंगे ताकि इसमें उबाला जाए तो पानी वाइल होने शुरू हो के अब जो चावल हमने बगो के रखेंगे उसका पानी निकाल देंगे और चावलों को इस पानी में शामल कर देंगे इस मोके पे आप नमग भी टेस्ट कर सकते तो अब कर आपको कम लगे तो आप इस मोके पे इसमें नमग भी डाल सकते एक बार इस्तिके से इसको मिक्स कर देंगे और आप तेज आंच पे 5-6 मिन चावल को आपने इसी तरह पकने देने अब हम चेक कर लेते 90% जो पानी ये चावलों का वो ड्राय हो चुक है तो अब इसमें मैं किश्मी शामल कर रही हूँ इस्तिके से सारे पे किश्मी शाम फिला देंगे और इस चना वेवा प्लाव को भीखूल देगी स्टाइल से हम बना रहे है तो थोड़ा सा इसमें मैं येलो फूड कलर पी डाल रही हूँ और दस प्रिंट करें इसको हम हलकी आँच पे कवर कर देंगे अब हम चेक कर लेते हैं बहुती मज़दा पुश्पू आ रही है तो ये जबदास सा हमारा खिला खिला देगी चना वेवा प्लाव रिडियो हो चुक है तो इस तरह से जबदास सा ये देगी चना वेवा प्लाव बनाके आप 30-40 लोगों में अराम से बाढ़न सकते ये मारा प्लाव रिडियो हो चुक है अब हम इसको बॉक्स में डालेंगे और फिर इसको बांड देंगे तो फिर देखा आप लोगों ने कि कितनी असानी से परफेक्ट मईयमन के साथ 5 या 10 किलो की देग आप असानी से घर पर बना सकते हैं बिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक देखते रहें टिस्टी फोड विदे रहाँ